Corona virus के बाद अब एक बार फिर चीन में नया वायरस बड़ी तेज़ी से फैल रहा है। आपको बता दें, इस नए वायरस की वजह से अब तक चीन में सात लोगों की मौत भी हो चुकी है। वहीं साठ लोग इस बीमारी में बीमार हुए हैं। जानकारी के मुताबिक चीन के जीयागंशू और अनहुई प्रांत में कई तादाद में लोग बीमार हो रहे हैं। बताया जा रहा है कि वायरस एक कीड़े के काटने से फैल रहा है। इस वायरस से जीयागंशू में अब तक सैंतीस लोगों की और अनहुई में अब तक तेईस लोग बीमार हो चुके हैं। इन दोनों राज्यों में इस नए वायरस की वजह से सात लोगों की मौत भी हो चुकी है। इस वायरस का नाम है हुईयांगशान बान्यांग वायरस। इस वायरस को एसएपटीएस वायरस भी कहा जाता है। जानकारी के मुताबिक ये वायरस एक कीड़े के काटने के बाद फैलता है। इस कीड़े के काटने के बाद जब वायरस इंसान के शरीर को संक्रमित करता है, इसके काटने के बाद इंसान को बुखार और खांसी आती है। सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि मरीज के शरीर से ब्लड प्लेटलेट्स कम होने लगते हैं। ये वायरस चीन के लिए नया नहीं है, लेकिन इसका कोरोना वायरस के बाद फैलना एक आम बात नहीं। आपको बता दें, चीन ने इसके पैथोजन को साल 2011 में ही अलग कर लिया था। इस वायरस के लिए डॉक्टर्स का मानना है कि ये वायरस इंसानों के शरीर में कीड़े के काटने की वजह से होता है, जिससे वैज्ञानिकों ने बुनिया वायरस कैटेगरी में रखा है। डॉक्टर शेंग जिफांग ने कहा कि इस एसएफटीएस वायरस को इंसानों के ज़रिए दूसरे इंसानों में फैल सकता है। हम इस आशंका से इनकार नहीं कर सकते। ये एक मरीज़ के म्यूकस या खून के ज़रिए दूसरे स्वस्थ इंसान तक फैल सकता है। डॉक्टरों ने चेतावनी दी कि कीट के काटने की वजह से खतरनाक वायरस का संक्रमण तेज़ी से फैलता दिख रहा है। ये वायरस चीन के अलावा जापान, दक्षिण कोरिया, वियतनाम और ताइवान में भी खोजा जा चुका है। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।